गुद मॉनिक स्टुटेंट्स आजम करने जा रहे हैं आपकी वोक्षीट नमर 85 सब्जेक्ट इंग्लिश क्लास 10 हमारी डेट 18 फर्वरी के लिए चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वोक्षीट में जो मारे चैप्टर नमर 10 है फॉर्स लाइट से इसको इसकी समरी एक बार पढ़ लेते हैं मतलब जो बुद्दा ने वैसे तो आपनी चैप्टर पढ़ रखा आगी तो देखो इसमें इस चैप्टर में क्या है बुद्दा सेट इस लाइफ है इस वोल्ड में वो ऐसे ही है दुखत है इतनी जादा प्रॉब्लम साती रेती है पेन से दर्द से भरी हुई है लेकिन इसका मतलब ये for there is not any means by which those have been born can avoid dying ऐसा नहीं है कि जो लोग पैदा हुए है वो मरे ना अगर जो पैदा हुआ है उसकी कभी न कभी death तो होनी है एक old age में जाने के बाद क्या है एक मोत है death है तो ये निचर रिविंग बिंग का ऐसा होत तो as fruits as ripe fruits are early in danger of falling जैसे जो कच्छे जो fruit होती है उन पी खत्रा होता है उन पी खत्रा होता है मतलब की वो गिरना जाए तूटना जाए तो so mortals when born are always in danger of death तो mortals मतलब जब भी कोई पैदा होता है जन्म लेता है तो उसे हमेशा death का खत्रा होता है as all the earthen vessels made by the porter and in being broken जितने भी जो vessels है जो मतके वगेरा है जो ये बनाते हैं पोर्टर बनाता है वो कभी ना कभी तो टूटते ही है ठीक है so is the life of mortals ऐसे ही हमारी life है mortals की ठीक है mortals क्या होते है जो मृत्त हो जाते है immortals जो अमर होते कभी ना मरे ठीक है तो बहुत young and adult चाहे कोई young है adult है जवान है बूड़ा है सब को सब की सब क्या है both those who are fools and those are wise चाहे कोई मुर्ख है या कोई चतुर है all fall into power of death सब को एक ना एक दिन क्या करना है खतम होना है death की मुमें जाना ही all the are subject to death of those who overcome by death depart from life a father cannot save his son देको जैसे और kinsome their relations आपको पता है कि जैसे मतलब हमारे family members होते हैं सबको अपने family members उतने ही प्यारे लगते लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हम उनको रोक सके जाने से एक father है वो अपने बेटे को नहीं बचा सकता अगर उसकी जाता आनी है वो तो होगी तो mark while relatives are looking on and laminated deeply one by one mortals are carried off like an ox that is led to the slaughter जैसे एक ox से गाए हैं जिनको आपने जो जो स्लोटर होता है बूचट खाना जापे गाए वगरे को काटते हैं हम जिस तरीके से वो उनको भी एक उनको भी खतम हो जाना है ऐसे ही सबको खतम हो जाना है जो world है वो death or decay इनी चीज स will anyone obtain peace of mind रोने से या फिर दुख में रहने से हमें peace of mind नहीं मिलेगा शान्ती नहीं मिलेगी ठीक है जो pain है वो जादा होगा बलकि जो body है वो जादा सफर करेगी he will make himself से अपने आपको वो बिमार बना लेगा पेल बना लेगा लेकिन जो death है वो तो फिर भी आनी है ठीक है वो who seeks peace should draw out arrow of lamentation जो जिसको peace चाहिए जिसको peace चाहिए उसको complain नहीं करने चाहिए उसको grief जो दुख है इन चीजों को लेकर रोना नहीं चाहिए जो होना है वो तो होना ही है दुख को लेकर बैठे रहेंगे तो क्या आपकी पास जो death है वो नहीं आएगी वो तो फिर भी आएग जिसको इन सबसे लड़ना आजाएगा दुख है दुख को काटना आजाएगा इन सबसे लड़ना आजाएगा वो इनसे free हो जाएगा और वो ही blessed होगा ठीक है अब चलते हैं मारे question answers पे first question है मारा आपकी worksheet में तोटल five questions है first जो three questions है वो mcqs है पहले हम उनी को कर लेते हैं first question है आपका बुद्धा has compared the life of mortals to dash किस से किया था wise and fool से compare किया है ripe fruits and earthen vessels से किया है rotten fruits से किया है peace या pain से किया है तो किस से किया है life को ripe fruits and earthen vessels से किया है जैसे ये सब तूटते हैं इसी तरी किसे हम चाहिए और जो हमारी death है वो भी एक नाइक हो नहीं है second question है the word lamenting does not refer to जो lamenting उसका मजब क्या है sorrow क्या नहीं है sorrow grieving mooring ये सब तो है lamenting का दुख दर्द ये सब है ये सब क्या है lamenting से ही synonyum से एक तरह से लेकिन जो cheering है वो इसका इससे refer नहीं करता question number two का D next day according to the chapter the message given about death is this chapter में जो message दिया है death के बारे में वो क्या है it is inevitable इसको आप रोक नहीं सकते it is an inscrutable kind of suffering जो suffering आप कर रहे होगा आप इसको मतलब जो दुख है ये तो आएंगे ही death spares none जो death है वो किसी को नहीं छोड़ती वो तो सब को आनी है D all of the above या सारा ये तीनों के तीनों message देती है तो D आएगा हमारा all of the above चेक है तो ये तीन आपके MCQs थे हो गए आपके MCQs अब हम चलते हैं अपने जो दो questions हमारे रह गए हैं उन प temptation उसको जो limited दुख दर्द ये सब हैं जो sufferings है इन सब से उसको परे जो complaint है शिकायत करने छोड़ देनी चाहिए और जो grief है ये सब इन चीजों के ऊपर होना बंद कर दाना चाहिए he who has drawn out the arrow and has become composed जो इस arrow से इन चीजों से निकल गया है उसी को peace मिल सकता है जो overcome कर जाएगा इ जोड़ी free होगा sorrow से और blessed होगा ठीक है ये होगा आपका question number 4 now question number 5 जो last question आपकी walk sheet का थोड़ा सा बड़ा है what great truth about life does Buddha want to teach in this chapter क्या वो इस जो ये chapter है आपका इसमें वो क्या सिखाना चाहता है क्या relevant teaching आज की time पर ये context है कैसे relevant है ये teaching तो question number 5 में आप लिखोगे किसा गोतमी's futile search made her realize the bitter truth that sorrows are a part and parcel of life जो किसा गोतमी है उसके जो futile search जो उसने search किया ये ढूंडा कि उसने ये realize किया इतना search करने के बाद भी कि ये कड़वा सच है कि जो sorrows है जो दुख है वो तो part है सबकी life का जो life है उसमें ये आएगा ही आएगा तो कोई भी है जो peace है उ He further sees that everything in this world is subject to that. हर जो चीज इस world में है उसको कभी ना कभी खतम हो जाना है. He further sees that the world is deeply affected by suffering, disease or pain. जो ये world है इसमें बहुत सारी suffering है, बिमारिया है, दर्द हैं ये सारी चीजे हैं. Therefore, his first sermon reflects his wisdom about one inscrutable kind of suffering that is death. तो उसके पहले ही जो sermon था उससी से ही reflect होता है, ये दर्शाता है कि जो ये sufferings है, जो ये death है, ये तो inscrutable है. ठीक है? Here the Buddha tells about the universality of death, जो सच है death का वही है कि ये inevitable है and can't be accepted. इससे बचा नहीं जा सकता. ठीक है? आज के टाइम पे today also people are so depressed and living a stressed life. आज के टाइम पे भी जो लोग है इतनी stressed life, इतनी जादा depressed हैं, तो वो इस अपनी इनकी teaching से learn कर सकते हैं और एक जो life है, उसको नई तरीके से नई thoughts के साथ truth को accept करके जीना शुरू कर सकते हैं, ठीक है? यह हो गया आपका question number two. तो I hope आपको अच्छे से ये work sheet समझ में आगी है, कोई भी doubt है पूरी work sheet में, तो comment section में आप मुझसे पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच तरीका है, मतलब मुझे ऐसा लगता है, क्यों? क्योंकि आप लोग काफी time से math science पढ़ रहे हैं, और जिब इसमें ये quiz होता है, और साथ के साथ इसमें exciting prizes भी मिलते हैं, तो बहुत आसानी से आपका revision हो जाता है, और बाद में फिर जब आपको detail solution मिलता है, तो आपके सारे doubt क्लियर हो जाते हैं, तो बहुत सारे बच्चों ने combat 1 दिया था, combat 2 दिया था, combat 1 31st को हुआ था, combat 2 14 फैब को हुआ था, अब combat 3 जो होने जा रहा है, 21st फैब को, बाकी आप जो भी combats हैं, वो आप देख सकते हैं, ठीक हैं, ये unacademy की app पे होगा, तो आपको unacademy की app आपको करेंगे, इसको जोइन करने के 21st फैब को, और यहां पे आप देखिए, आपका syllabus है, mathematics का और science का, यहां पे syllabus दिया हुआ है, आपको code यूज करना है, पूर्णी मा 10, दो फीचर बहुत अच्छे मुझे जो लगे हैं, एक तो इनका combat, क्योंकि इसमें, math and science का बहुत ही समझ नहीं आ रहा है, तो आपने फोटो की जब भेज़ दिया, डिटेल वीडियो solution मिलेगा आपको इसका भी, तो अब जो यह combat होने वाला है, इसमें आपको बहुत सारे जो exciting prizes भी मिलेंगे, अगर माल लो आपका rank 1 आता है, तो आपको 12 महीने ते class 11th का plus subscription मिलेगा, और plus subscription मे इनके बहुत सारे features होते हैं, बहुत best educators का जो courses हैं वो मिलते हैं free में, rank 2 को 6 मंत का मिलेगा, rank 3 को भी 6 मंत का मिलेगा, 11th class का, ठीक है, rank 4 से लेके 50 तक जिनका rank आएगा, उनको एक महीने का unacademy का plus subscription मिलेगा, plus और भी बहुत सारे unacademy के जो prizes रहते हैं, वो मिलेंगे आपको तो बहुत अच्छा program है, चलो prizes तो different चीज है, यहां पर जब आप test देते हैं, math or science का जब आपका test होगा, तो सबसे अच्छी चीज जो है कि आपका revision हो जाएगा, और यह ऐसा नहीं है, चलो आपने अभी यह तो आप दे चुके हैं दो, अभी 21st वाला देते हैं, तो फिर आ आपका math science का मतलब जो इतने भी important question है, वो सारे cover हो जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखना, code आपको use करना है, और जो link दिया हुआ है, नीचे description में दिया हुआ है, join करने के लिए, यह 40 minute का रहेगा आपका, और इसमें 30 super question रहेंगे, weekly combat होता है, negative scoring भी होती है, English और Hindi दोनों medium में ह होता है, और बाद में detail video solution provide किया जाता है, detail video solution, यानि कि question कैसे हुआ, तो आपको, आपका score है, जब आप दे रहे होगे, तो आपका score जो है, लेडर बोर्ड पर दिखाए दिया देगा, ठीक है, तो बहुत अच्छा रहेगा, उससे आप exciting prizes जीच सकते हो, आपको करना क्या है, revise करना है, practice करना है, और जीच जाना है, okay, ask doubt का मैंने आप लोगों को बता दिया, कि अगर आपको कोई किसी भी subject का, यहां पे math science का नहीं, आपका किसी भी subject का doubt है, तो यह वाला feature तो 6 से लेगे 12 तक की बच्चों के लिए available, ask doubt, यह तो an academy की app पर ही available है, सभी के लिए, तो इस जाएगा, तो यह आपकी revision कर रहे हो, आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है, कोई teacher जवाब नहीं दे रहा है, तो आप यहां से help ले सकते हो, ठीक है, तो आपको करना है, download the academy app और code यूज करना है, मेरा ask doubt के लिए तो, ठीक है, पूर निमा 10 code आपको यूज कर सकते हो, अगर आपको 10% off मिलेगा, ठीक है, और यह जो only February के लिए ही है, क्योंकि उसके बाद तो फिर आपका March, April में तो पता ही है, इनको भी कि भई, इनके like, जो prices है, क्योंकि exam आ जाएगा, पास में, तो दो चीज़े मैं आपको यहां पर बताई, combat के लिए, ठीक है, combat आपके weekly हो रहे है ठीक है, और मैंने क्या बताया, ask, doubt आप यूज़ कर सकते हैं, तो यह features हैं अकेडमी कि आप यूज़ करना चाओ तो यूज़ कर सकते हैं, और I hope so, कि आप लोगों को मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, तो वीडियो को like क किजिएगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा, thank you, have a nice day, may God bless you.